हेलो एवरीवन, आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है फर्स्ट फर्स्ट हम पढ़ने वाले हैं effect of temperature on viscosity. So viscosity first हम उसमें लिक्विड के लिए देखने वाले हैं। सो लिक्विड के लिए uh, उसमें भी हमें पता है दो विस्कोसिटी होती है, एक डायनामिक विस्कोसिटी होती है, एक काइनेमेटिक विस्कोसिटी होती है। सो फर्स्ट हम डायनामिक विस्कोसिटी के लिए uh, क्या इफेक्ट होता है विस्कोस क्या इफेक्ट होता है टेम्परेचर का इसके ऊपर, वो देखने वाले हैं। सो, हमें पता है लिक्विड में क्या रहता है, को लिक्विड में मॉलिक्यूल में जो डिस्टेंस रहता है वो कम रहता है, उसकी वजह से लिक्विड में कोहेजन होता है और ये कोहेजन रहता है और कोहेजन और जो विस्कोसिटी का रीज़न है वो लिक्विड में क्या है, कोहेजन है। अगर हम इस लिक्विड को टेम्परेचर देते हैं, सो टेम्परेचर देने के कारण ये जो मॉलिक्यूल है वो उसमें डिस्टेंस बढ़ जाता है और डिस्टेंस बढ़ जाने के कारण जो कोहेजन है वो कम हो जाता है और कोहेजन कम होता होता है सो विस्कोसिटी भी इसकी कम हो जाती है। Because liquid में जो विस्कोसिटी का रीज़न है वो है कोहेजन। सो अगर टेम्परेचर हम बढ़ाते हैं सो डायनामिक विस्कोसिटी भी लिक्विड में कम हो जाती है। अब नेक्स्ट है काइनेमेटिक विस्कोसिटी। अभी काइनेमेटिक विस्कोसिटी में क्या होता है, काइनेमेटिक विस्कोसिटी का क्या फार्मूला है, nu is equals to mu upon rho. अगर अगर म्यू विस्कोसिटी ऑफ लिक्विड अगर डिक्रीज हो जाती है टेम्परेचर बढ़ाने के कारण, सो मतलब डायनामिक विस्कोसिटी अगर डिक्रीज होता है हो जाती है, so mu is directly proportional to sorry nu is directly proportional to mu, so nu अभी डिक्रीज हो जाता है। सो, अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं सो लिक्विड की काइनेमेटिक विस्कोसिटी भी कम हो जाती है और डायनामेटिक विस्कोसिटी भी कम हो जाती है। अब हम नेक्स्ट गैस के लिए देखते हैं। अब गैसेस में फर्स्ट हम क्या देखते हैं, फर्स्ट हम डायनामिक विस्कोसिटी पर क्या असर होता है वो देखते हैं। गैसेस में क्या होता है, जो मॉलिक्यूल्स है वो आ, ऐसे आ, एक दूसरे के आ, मतलब डिस्टेंस ज़्यादा होता है गैसेस में मॉलिक्यूल्स के बीच। सो डिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण उस डिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण उसमें कोहेजन कम हो जाता है। और विस्कोसिटी में जो गैसेस में जो रीज़न है विस्कोसिटी का वो क्या है, हमने पढ़ा है रैंडमनेस, रैंडमनेस है। अगर हम गैस को टेम्परेचर देते हैं गैसेस मॉलिक्यूल को, अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसमें रैंडमनेस इंक्रीज होता है और रैंडमनेस इंक्रीज होने के कारण उसकी विस्कोसिटी भी इंक्रीज होता है, हो जाती है। सो, अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं so dynamic viscosity also increases in case of gases. अब हम डायनामिक काइनेमेटिक विस्कोसिटी के बारे में, काइनेमेटिक विस्कोसिटी क्या होता है? म्यू अपॉन रो। सो अगर म्यू इंक्रीज हो जाता है सो म्यू आल्सो इंक्रीज हो गया because mu is directly proportional to nu. Nu is directly proportional to mu. So in case of gases, dynamic viscosity और kinematic viscosity also, kinematic दोनों विस्कोसिटी इंक्रीज हो जाते हैं जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। अभी हम, अभी तक हमने क्या देखा? टेम्परेचर का इफेक्ट देखा लिक्विड के ऊपर और गैस के ऊपर। अब हम देखते हैं प्रेशर का effect, effect of pressure on viscosity. अब फर्स्ट हम क्या, फर्स्ट हम लिक्विड के लिए देखते हैं। सो लिक्विड में अभी हम डायनामिक विस्कोसिटी के लिए देखते हैं। डायनामिक विस्कोसिटी में क्या होता है, अगर हम प्रेशर इंक्रीज, हमको, हमें पता है लिक्विड के में कोहेजन होता है, तो कोहेजन होने के कारण लिक्विड का अगर हम कॉम्प्रेस करें तो लिक्विड कॉम्प्रेस हो जाता है क्या? नहीं, liquid is a incompressible. So incompressible होने के कारण कोहेजन क्या होता है? कांस्टेंट रहता है, और कोहेजन कांस्टेंट रहता है मतलब उसकी जो डायनामिक विस्कोसिटी है वो भी कांस्टेंट रह जाती है। सो, अगर हम प्रेशर लिक्विड के ऊपर प्रेशर अप्लाई करते हैं सो उसकी कोहेजन कांस्टेंट रहता है और उसकी जो म्यू मतलब डायनामिक विस्कोसिटी है वो भी कांस्टेंट रहती है। अभी हम काइनेमेटिक विस्कोसिटी करें, kinematic viscosity is directly proportional to dynamic viscosity. So kinematic viscosity, dynamic viscosity अगर कांस्टेंट रहती है so kinematic viscosity is also constant रहती है। अब हम ये, ये हमने देखा लिक्विड के लिए। अब हम देखते हैं गैसेस के ऊपर इसका क्या इफेक्ट होता है। अगर गैसेस में जो रीजन, रीजन रहता है विस्कोसिटी का वो है रैंडमनेस। सो रैंडमनेस का फॉर्मूला क्या है? Randomness is R is equals to root three R T upon M. और अगर हम इसमें गैस फार्मूला अप्लाई करें so P R under root R is equals to under root of P V upon M. So इसमें अगर हम प्रेशर को इंक्रीज करते हैं सो रैंडमनेस कांस्टेंट रहता है। रैंडमनेस कांस्टेंट होने के कारण जो विस्कोसिटी है वो भी, जो डायनामिक विस्कोसिटी है वो भी कांस्टेंट रहती है। अभी हम काइनामेटिक विस्कोसिटी के बारे में पढ़ते हैं। काइनामेटिक विस्कोसिटी में क्या रहता है, mu is equals nu is equals to mu upon rho. यहाँ पे म्यू जो है कांस्टेंट है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान में रखनी है आपको, यहाँ पे जो डेंसिटी ऑफ गैस है, जो गैस की डेंसिटी है वो प्रेशर बढ़ाने के कारण इंक्रीज हो जाती है, डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है और म्यू कांस्टेंट रहता है। सो अगर डेंसिटी इंक्रीज होती जाती है सो काइनेमेटिक विस्कोसिटी वो डिक्रीज हो जाती है, because nu is inversely proportional to density. So in case of gases in, uh, kinematic viscosity decreases when pressure increases और dynamic viscosity, dynamic viscosity <clears throat> constant रहती है when pressure increases. So ये जो हमने पढ़ा effect of pressure temperature, uh, on viscosity, uh, मतलब लिक्विड पे और गैस के पे क्या होता है। सो, यहाँ पे मैं एक टेबल दिखाती हूँ आपको, वो बस आपको ध्यान में रखना है, मतलब आपको, अ, ये है, ये है, अ, डायनामिक विस्कोसिटी ऑफ लिक्विड, ये है काइनेमेटिक विस्कोसिटी ऑफ लिक्विड, ये है म्यू, अ, गैस और ये है न्यू गैस। अभी इफेक्ट क्या है, एक टेम्परेचर का इफेक्ट है और एक प्रेशर का इफेक्ट है। सो इसमें जो हमने पढ़ा है टेम्परेचर, लिक्विड में क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ाने के कारण डायनामिक विस्कोसिटी डिक्रीज हो जाती है, इसमें काइनेमेटिक विस्कोसिटी भी डिक्रीज हो जाती है, लेकिन, लेकिन गैस में क्या होता है, दोनों विस्कोसिटीज इंक्रीज हो जाती है। और यहाँ पे प्रेशर, प्रेशर जब हम बढ़ाते हैं सो डायनामिक विस्कोसिटी कांस्टेंट रहती है, काइनेमेटिक विस्कोसिटी कांस्टेंट रहती है, और गैस में भी वही, अ, गैस में डायनामिक विस्कोसिटी कांस्टेंट होती है, लेकिन गैस में जो काइनेमेटिक विस्कोसिटी है वो डिक्रीज हो जाती है। सो अगर आपको एक ट्रिक ध्यान में रखनी है, यहाँ पे डिक्रीज का D D I I, so first D D I I और सेकंड है सी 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 और डी, मतलब C C C C D, sorry C C C C D. ये आपको ट्रिक ध्यान में रखनी है। अभी नेक्स्ट है, <clears throat> next point है कॉम्प्रेसिबिलिटी और बल्क मॉड्यूलस। कॉम्प्रेसिबिलिटी मतलब अभी हम, अ, लिक्विड में क्या होता है, कॉम्प्रेसिबिलिटी मतलब कॉम्प्रेसिबिलिटी, अ, <clears throat> हाँ। आ, कौन से भी फ्लूइड्स वो क्या होते हैं? मॉलिक्यूल से मतलब मेड मेड फ्रॉम मॉलिक्यूल मतलब मॉलिक्यूल से बन जाती है। सो फ्लूइड के दो टाइप होते हैं, एक होता है लिक्विड और दूसरा होता है गैस। सो, उसके प्रॉपर्टी पे डिपेंड करता है कि वो लिक्विड है या गैसेस है। <clears throat> मतलब अगर class fluid is a classified as liquid and gases based on properties of compressibility. So अगर uh, कौन सा भी फ्लूइड कॉम्प्रेस हो जाता है तो वो होता है गैस, अगर फ्लूइड कॉम्प्रेस नहीं होता तो वो होता है liquid. Liquid liquid is a incompressible. Liquid के ऊपर, हाँ कुछ आप घर में ट्राई करके देखो, अगर हम लिक्विड के ऊपर प्रेशर अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, लिक्विड कॉम्प्रेस हो जाता है क्या? नहीं, लिक्विड वैसे के वैसे ही रह जाता है। लेकिन गैस के ऊपर अगर हम प्रेशर अप्लाई करते हैं सो गैस कॉम्प्रेस हो जाता है। सो इसकी वजह से जो लिक्विड लिक्विड हम लिक्विड में जो कॉम्प्रेसिबिलिटी है वो लेस मतलब निग्लिजिबल ही होती रहती है, और गैसेस में जो होते हैं कॉम्प्रेसिबिलिटी मोर रहती है। सो <clears throat> गैस मतलब लिक्विड डिफ़िकल्ट टू कॉम्प्रेस रहता है। सो, जो लिक्विड है उसके कॉम्प्रेस ना मतलब difficult to compress and this behaviour is bulk modulus. मतलब कॉम्प्रेस न होने के बिहेवियर को हम क्या बोलते हैं, बल्क मॉड्यूलस, और उसको के से डिनोट करते हैं। सो के का फॉर्मूला क्या है, K is equals to increase in pressure, increase in pressure upon volumetric strain, volumetric strain. So so K is equals to यहाँ पे निगेटिव साइन होता है V D P upon D V. So negative sign क्यों? Because पहले जो वॉल्यूम जो रहता है पहले <clears throat> ज़्यादा रहता है और बाद में कम हो जाता है। सो फाइनल माइनस इनिशियल कहते करते हैं वहाँ पे हम। सो, इसकी वजह से वहाँ पे V D P upon D V मतलब यहाँ पे निगेटिव साइन आ जाता है। और कॉम्प्रेसिबिलिटी क्या रहता है, opposite to bulk modulus. Bulk modulus मतलब क्या होता है, इन आ, मतलब कॉम्प्रेस न होने के बिहेवियर को हम क्या बोलते हैं, बल्क मॉड्यूलस। और अगर कॉम्प्रेस हो जाता है तो उसको बोलते हैं compressibility. So compressibility is equals to inversely proportional to bulk modulus. So इसका फॉर्मूला क्या हो जाता है, T V upon V D P, mine यहाँ पे निगेटिव साइन। सो इसको ही हम क्या कैसे लिख सकते हैं, <clears throat> अगर डेंसिटी के फॉर्म में लिखना हो, बल्क मॉड्यूलस के हम बीटा से डिनोट करते करते हैं। अगर उसको हम <clears throat> डेंसिटी के फॉर्म में लिखना है उसको। So one upon rho into d rho upon d P. यहाँ पे एक, यहाँ पे ध्यान में रखने की बात क्या है, वहाँ पे निगेटिव साइन आ रहा था लेकिन यहाँ पे निगेटिव साइन नहीं आता है बिकॉज डेंसिटी वहाँ पे बढ़ जाती है। <clears throat> अभी मोर, अगर मोर लिक्विड इनकॉम्प्रेसिबल होगा मतलब क्या होगा, बल्क मॉड्यूलस मोर होगा। सो बल्क मॉड्यूलस मोर किसका होगा, लिक्विड का, because liquid is a incompressible. So K liquid, bulk modulus of liquid is greater than K gas, bulk modulus of gas. अभी हम अगर हमें इन बल्क मॉड्यूलस और कॉम्प्रेसिबिलिटी के डायमेंशंस पता करने होंगे तो कैसे करेंगे? सो हमें पता है के इज इक्वल्स टू, मतलब इसका जो यूनिट है बल्क मॉड्यूलस का वो है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। हम न्यूटन को कैसे लिख सकते हैं, K G metre per second square, और ये मीटर स्क्वायर को हम यहाँ पे लिखते हैं। सो यहाँ पे एक मीटर, ये मीटर कैंसिल हो जाता है। सो यहाँ पे के जी मीटर सेकेंड स्क्वायर, ये आ, किसका यूनिट आ जाता है, बल्क बल्क मॉड्यूलस का। सो अगर इसको हम डायमेंशंस में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये है के जी मीटर सेकेंड स्क्वायर। हम के जी को क्या लिखते हैं, मीटर, एम, सॉरी एम लिखते हैं। सो एम वन, हम मीटर को क्या लिखते हैं, एल। सो ये एल माइनस वन और सेकेंड को T, T raise to minus two, ये है बल्क मॉड्यूलस की यूनिट। अब हम नेक्स्ट कॉम्प्रेसिबिलिटी के डायमेंशंस क्या लेते हैं, compressibility inversely proportional to bulk modulus. So ये जो डायमेंशंस आए हैं बल्क मॉड्यूलस के, उसी को हम आ, सिर्फ साइन चेंज कर देते हैं उसके। So M raise to minus one, L raise to one और T raise to plus two, ये है dimensions unit of bulk modulus और कॉम्प्रेसिबिलिटी। और ये है जो आज हमने पढ़ा है उसके ये नोट्स है, ये आप देख लेना। और आज के लिए बस इतना ही। Thank you.